नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
jssc notification out, नौ सौ छप्पन पदों पर होगी बहाली। राज्य सरकार के विभिन्न विभागों में नौ सौ छप्पन विभिन्न पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया दोबारा शुरू की है। विभिन्न विभागों की अनुशंसा पर झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने गुरुवार को सहायक प्रशाखा पदाधिकारी, कनीय सचिवालय सहायक, प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी और प्लानिंग असिस्टेंट के पदों पर नियुक्ति के लिए आयोजित की जाने वाली झारखंड सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त परीक्षा 2021 की सूचना जारी कर दी। बता दें, आयोग द्वारा जारी सूचना के अनुसार सहायक प्रशाखा पदाधिकारी के तीन सौ चौरासी, कनीय सचिवालय सहायक के तीन सौ बाईस, प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी के 245 पद और प्लानिंग असिस्टेंट के पाँच पदों के लिए नियुक्ति होगी। इन परीक्षा में शामिल होने के लिए ऑनलाइन आवेदन अगले साल 15 जनवरी से 14 फरवरी मध्य रात्रि तक भरे जाएंगे। वहीं 16 फरवरी की मध्य रात्रि तक परीक्षा शुल्क का भुगतान तथा फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड होगा। 28 दिसंबर के बाद फिर से बढ़ेगी ठंड। मौसम विभाग के अनुसार 26 दिसंबर को बादल छाए रह सकते हैं। वहीं 28 दिसंबर को कहीं-कहीं हल्की बारिश हो सकती है। बुधवार को कांके का न्यूनतम तापमान एक डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। बता दें, हाड़ कांपती ठंड से राज्य में पिछले 24 घंटे में पाँच लोगों की मौत हो गई है। धनबाद के टुंडी में ठंड लगने से कुरुम मुनि देवी की मंगलवार की रात मौत हो गई। वहीं चतरा, गोड्डा और चक्रधरपुर से भी मौत हुई है। कोडरमा में कोरोना विस्फोट, एक्टिव केस अड़सठ। झारखंड के कोडरमा में कोरोना ब्लास्ट हुआ है। बता दें, 24 घंटे के अंदर जांच में 26 मरीजों में कोरोना का संक्रमण मिला है। पिछले चार दिन में जिले में तिरसठ लोगों की जांच रिपोर्ट पॉजिटिव आने से हड़कंप मच गया है। बता दें, नए मरीजों के साथ ही पॉजिटिव मरीजों की संख्या बढ़कर अड़सठ हो गई है। गुरुवार को निजी अस्पताल में भर्ती एक मरीज की रिपोर्ट निगेटिव आने पर उसे डिस्चार्ज भी किया गया। बता दें, गुरुवार को आरटीपीसीआर से हुई जांच में 18, ट्रूनेट से जांच में चार और रैपिड एंटीजन किट से जांच में चार लोग कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। दुमका में जल्द बनेगा मिनी सचिवालय, सीएम ने भवन निर्माण विभाग को प्रस्ताव का दिया निर्देश। झारखंड की उपराजधानी दुमका में मिनी सचिवालय बनने की संभावना बढ़ गई है। सीएम हेमंत सोरेन ने भवन निर्माण विभाग को प्रस्ताव देने का निर्देश दिया है। इसके साथ ही दुमका विधायक बसंत सोरेन का प्रयास रंग लाता दिख रहा है। बता दें, विधायक श्री सोरेन ने सीएम हेमंत सोरेन से उपराजधानी दुमका के समग्र विकास तथा क्षेत्र की समस्याओं के निराकरण के लिए यहां मिनी सचिवालय के निर्माण और पहले से निर्मित मुख्यमंत्री कैंप कार्यालय के सुदृढ़ीकरण की मांग की थी, जिस पर त्वरित पहल करते हुए मुख्यमंत्री ने भवन निर्माण विभाग के सचिव को शीघ्र प्रस्ताव देने को कहा।
झारखंड राज्य क्रॉस कंट्री प्रतियोगिता में रांची, लोहरदगा व धनबाद की टीम बनी चैंपियन। झारखंड के गढ़वा जिले में आयोजित स्वतंत्रता सेनानी कौशल कुमार ठाकुर तेरहवीं झारखंड राज्य क्रॉस कंट्री प्रतियोगिता में रांची, धनबाद एवं लोहरदगा की टीम चैंपियन बनी। बता दें, समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में झारखंड के पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर तथा विशिष्ट अतिथि के रूप में झारखंड एथलेटिक्स संघ के अध्यक्ष मधुकांत पाठक मुख्य रूप से उपस्थित थे। सभी विजेता एवं उप विजेता टीम को अतिथियों ने मेडल व कप देकर पुरस्कृत किया। मंत्री ने कहा कि राज्य की हेमंत सरकार खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करने के लिए लगातार प्रयासरत है। मधुकांत पाठक ने कहा कि गढ़वा के लिए यह ऐतिहासिक क्षण है। माओवादी प्रशांत बोस से सीआईडी ने की पूछताछ। बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा होटवार रांची में बंद एक करोड़ के इनामी नक्सली प्रशांत बोस उर्फ किशन से सीआईडी की टीम ने दो दिनों तक पूछताछ की। उसे रांची के तैमारा में वर्ष 2016 में हुई पुलिस नक्सलियों के बीच मुठभेड़ के एक मामले में पूछताछ की गई। बता दें, न्यायालय के आदेश पर सीबीआई की टीम ने प्रशांत बोस से जेल में ही पूछताछ की। हालाँकि पूछताछ में सीआईडी की टीम को कोई खास जानकारी हाथ नहीं लगी। पूछताछ करने वालों में सीआईडी के डीएसपी परवेज आलम, रंजीत लकड़ा व इंस्पेक्टर फ्रांसिस तिर्की शामिल थे। आदिवासियों के लिए ऋण लेने में बाधा नहीं बनेगा सीएनटी और एसपीटी। आदिवासियों को शिक्षा ऋण, गृह ऋण, कृषि ऋण तथा अन्य ऋण लेने में अब सीएनटी व एसपीटी एक्ट बाधक नहीं बनेगा। बता दें, आदिवासियों को ऋण लेने में आ रही कठिनाइयों को दूर करने को लेकर गुरुवार को झारखंड जनजातीय परामर्शदात्री परिषद की उप समिति की बैठक में इस पर व्यापक चर्चा हुई। पूर्व मंत्री सह टीएसी की उप समिति के अध्यक्ष स्टीफन मरांडी की अध्यक्षता में प्रोजेक्ट भवन सभागार में हुई बैठक में कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए। जेएसएससी की परीक्षा में अब भोजपुरी और मगही भी शामिल। झारखंड सरकार ने झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के तहत मैट्रिक और इंटरमीडिएट स्तर की परीक्षाओं के संचालन के लिए भी स्थानीय और क्षेत्रीय भाषाओं की सूची जिलों के हिसाब से अलग अलग संसूचित कर दी है। बता दें, कार्मिक विभाग ने इन भाषाओं की सूची कर्मचारी चयन आयोग को भी भेज दी है। हाल ही में राज्य सरकार ने परीक्षा संचालन नियमावली में संशोधन कर सुनिश्चित किया था कि मैट्रिक और इंटरमीडिएट स्तर की परीक्षाओं में स्थानीय भाषा की जानकारी होना अनिवार्य होगा। इसके लिए अलग अलग जिलों के हिसाब से स्थानीय और जनजातीय भाषाओं की सूची जारी कर दी गई है। बता दें, सरकार ने पहले से ही यह घोषणा की थी कि जिला स्तरीय पदों के लिए जिलावार चिन्हित क्षेत्रीय जनजातीय भाषाओं की सूची कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग द्वारा अलग से संसूचित किया जाएगा। इस आलोक में कार्मिक विभाग ने सूचना जारी कर दी है। अब पलामू प्रमंडल और उत्तरी छोटा नागपुर के जिलों में मगही, भोजपुरी, बंगला आदि विषयों को शामिल किया गया है।
झारखंड में कभी भी नाइट कर्फ्यू की घोषणा संभव। देश भर में तेजी से फैल रहे इस ओमिक्रोन के संक्रमण को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग के सचिव ने झारखंड में भी सतर्कता बरतने की सलाह दी है। बाकायदा सभी डीसी को राज्य सरकार की ओर से पत्र लिखा गया है। डीसी को कहा गया है कि वह स्थिति का आकलन करते हुए नाइट कर्फ्यू लगाने पर विचार करे। इतना ही नहीं, शादी समारोह या किसी भी तरह के आयोजन में भीड़ रोकने की पहल करने की बात कही है। बता दें, स्वास्थ्य विभाग ने राज्य के सभी डीसी और जिला आपदा प्रबंधन विभाग को अलर्ट रहने को कहा। यह पत्र एनएचएम के अभियान निदेशक ने जारी किया है। उन्होंने कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रोन का फैलाव रोकने के लिए तमाम जरूरी कदम उठाने को कहा। झारखंड में एक बार फिर कोरोना के केस बढ़ने लगे हैं। बता दें, झारखंड में इक्यावन नए केस मिले हैं, जबकि 20 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 204 है। भारत में चौहत्तर सौ पंचानवे नए केस मिले हैं, जबकि उनहत्तर सौ पैंसठ मरीज स्वस्थ भी हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या सतहत्तर हजार दो सौ तैंतालीस है। कृषि विकास के लिए हर विधायक के जिम्मे होगा एक गाँव मंत्री। कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा कि कृषि क्षेत्र के कुछ आंकड़ों में हम सुधरे हैं, लेकिन कई मायनों में हम राष्ट्रीय औसत से पीछे हैं। हमें ऐसा काम करना चाहिए ताकि झारखंड भी उदाहरण बने। हमारे साथ ही छत्तीसगढ़ अलग हुआ था, उसका नाम भी अब लोग उदाहरण के रूप में लेते हैं। उन्होंने कहा कि किसानों की दशा और दिशा बदलने को लेकर विभाग योजना बनाकर काम कर रहा है। उन्होंने कहा कि अगली बार से राज्य के हर विधायक के जिम्मे एक गाँव होगा। विधायकों को अपने गाँव के किसानों को कोई न कोई योजना का लाभ देना होगा ताकि कृषि का विकास होने के साथ साथ उस गाँव के किसानों का विकास हो। आज रात से शुरू हो जाएगी क्रिसमस की विशेष प्रार्थना। रांची सहित आसपास के सभी चर्च में शुक्रवार की रात से क्रिसमस की विशेष प्रार्थना शुरू हो जाएगी। जैसे ही रात में 12 बजेगा सभी चर्चों के घंटे बजने लगेंगे। बता दें, इसका यह संकेत होगा कि ईसा मसीह का जन्म हो चुका है। क्रिसमस को लेकर सभी चर्चों में विशेष तैयारी पूरी हो चुकी है। चर्च के अंदर और बाहर आकर्षक विद्युत सज्जा की गई है। प्रार्थना के समय भीड़ को देखते हुए सोशल डिस्टेंसिंग की व्यवस्था की गई है। बता दें, चर्च परिसर में टेंट और एलईडी स्क्रीन भी लगाई गई है ताकि अंदर हो रहे धार्मिक अनुष्ठान का सीधा प्रसारण बाहर बैठे लोग देख सके। केबीसी के नाम पर झारखंड की महिला से 10 लाख की ठगी। साइबर अपराधी तरह तरह का प्रलोभन देकर लोगों को ठगी का शिकार बना रहे हैं। बता दें, ताज़ा मामला रांची के पहाड़ी टोला के बानो मंजिल की रहने वाली एक महिला का है। महिला को साइबर अपराधियों ने कौन बनेगा करोड़पति के नाम पर बीएमडब्ल्यू कार और 25 लाख रुपए जीतने का लालच देकर उनसे 10 लाख की ठगी कर ली। इस संबंध में महिला साइमा शाह ने साइबर थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई है।
2022 में खुलेगा नौकरी का पिटारा मंत्री। संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने सदन में विधायक विनोद कुमार सिंह के ध्यानाकर्षण पर कहा कि सरकार पंचायत सचिव की नियुक्ति के संबंध में जल्द निर्णय लेगी। सभी पेच दूर करते हुए राज्य के सभी 24 जिलों में पंचायत सचिव की नियुक्ति पर जल्द निर्णय लिया जाएगा। बता दें, विधायक ने पंचायत सचिवों की नियुक्ति के लिए आवाज़ उठाई। उन्होंने कहा कि पंचायत सचिवों की नियुक्ति की प्रक्रिया हो चुकी है, अब केवल परिणाम निकाला जाना है। सरकार जल्द परिणाम घोषित करे। पोषण सखियों को 30 दिन में मिलेगा नौ माह का बकाया। मंत्री जोबा मांझी ने सदन को जानकारी दी कि झारखंड के आंगनबाड़ी केंद्र में कार्यरत सेविका सहायिका का बकाया और पोषाहार की राशि का भुगतान दो महीने में कर दिया जाएगा। इनकी संख्या करीब दस हजार तीन सौ अट्ठासी है। मंत्री ने यह जवाब झामुमो विधायक सीता सोरेन के तारांकित प्रश्न पर दिया। बता दें, सीता सोरेन ने सवाल किया था कि दुमका, गोड्डा, कोडरमा, धनबाद, चतरा, गिरिडीह के पोषण सखियों को नौ महीने से मानदेय नहीं मिला है। इस पर मंत्री ने कहा कि बहुत जल्द भुगतान होगा। झारखंड में शिक्षा और स्वास्थ्य में निवेश करने को इच्छुक अजीम प्रेमजी फाउंडेशन। अजीम प्रेमजी फाउंडेशन के सीईओ अनुराग बेहार समेत अन्य ने गुरुवार को सीएम हेमंत सोरेन से मुलाकात की। इस मौके पर राज्य में शिक्षा और स्वास्थ्य के क्षेत्र में निवेश को लेकर सार्थक चर्चा की। बता दें कि नवंबर महीने में विप्रो फाउंडर अजीम प्रेमजी के साथ सीएम हेमंत सोरेन की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बात हुई थी। मुख्यमंत्री ने आज अजीम प्रेमजी फाउंडेशन के सीईओ श्री अनुराग बेहार से मुलाकात कर झारखंड के विकास में अपनी भागीदारी सुनिश्चित करने का संकल्प दोहराया। देश के 16 राज्यों में पहुँचा ओमिक्रोन, झारखंड सरकार सतर्क। देश के 16 राज्यों में अब तक कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रोन के संक्रमित मिले हैं। बता दें, देश में इसके कुल संक्रमितों की संख्या 250 से ज़्यादा हो गई है। इसे देखते हुए राज्य सरकार ने सतर्कता के आदेश जारी किए हैं। एनएचएम के अभियान निदेशक ने राज्य के सभी उपायुक्तों और जिला आपदा प्रबंधन को नए वेरिएंट ओमिक्रोन के फैलाव को रोकने व उसे बचाव के लिए निगरानी तंत्र के सभी माध्यमों पर सख्ती का निर्देश दिया। जमशेदपुर में खुलेगा जनजातीय विश्वविद्यालय। झारखंड में जनजातीय विश्वविद्यालय खुलने का मार्ग प्रशस्त हो गया है। बता दें, इस विश्वविद्यालय का मुख्यालय पूर्वी सिंहभूम के जमशेदपुर में होगा। विधानसभा से बुधवार को पंडित रघुनाथ मुर्मू जनजातीय विश्वविद्यालय विधेयक 2021 पारित किया गया। हालाँकि पक्ष और विपक्ष के कई विधायकों ने इस विधेयक को प्रवर समिति में भेजने की मांग की। इस विधेयक पर भाजपा विधायक अनंत ओझा और आजसू विधायक लंबोदर महतो ने संशोधन प्रस्ताव लाया था।
धनबाद में चल रही 10 अरब की योजनाएँ, फिर भी जनता है प्यासी। जल संकट से निदान के लिए धनबाद जिला में एक हज़ार चौंतीस करोड़ रुपए से अधिक की जल आपूर्ति योजनाएँ चल रही है। आठ मेगा जल आपूर्ति योजना में से दो लगभग पूर्ण है। इनमें से एक योजना से दो गाँवों में ही जल आपूर्ति हो रही है, जबकि शेष योजनाएँ आधी अधूरी है। बता दें, सभी योजनाओं के क्रियान्वयन की गति अत्यंत धीमी है। कोई भी योजना समय पर पूर्ण नहीं हो पाया। बता दें, जिला खनिज फाउंडेशन ट्रस्ट से धनबाद जिला में अभी सात बड़ी जल आपूर्ति योजना का काम चल रहा है। इन योजनाओं के लिए दस पॉइंट तीन चार अरब रुपए स्वीकृत हुए हैं। इसमें से 833 करोड़ रुपए सिर्फ डीएमएफटी से खर्च हुए। पिछले पाँच वर्षों के दौरान केवल दो योजनाएँ ही लगभग पूर्ण हुई। इनमें से सिर्फ एक मेगा जलापूर्ति योजना बलियापुर बृहद जलापूर्ति योजना से केवल दो गांवों में पानी दी जा रही है, वह भी आधे अधूरी तरीके से। इंटर स्टेट मवेशियों के अवैध चमड़ा कारोबार का खुलासा। रामगढ़ जिला अंतर्गत गोला क्षेत्र के बरलंगा पुलिस ने इंटर स्टेट मवेशियों के अवैध चमड़ा कारोबार गिरोह का खुलासा किया है। बता दें, पुलिस ने करीब 100 बंडल मवेशियों के अवैध चमड़ा लदे वाहन के साथ पुरुलिया निवासी दो व्यक्ति को गिरफ्तार किया है। इस गिरोह का मोड्स ऑपरेंडी जानने के लिए पुलिस गिरफ्तार आरोपियों से लगातार पूछताछ की। इस संबंध में थाना प्रभारी अमित कुमार ने कहा कि पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि एक वाहन में अवैध चमड़ा लोड कर पश्चिम बंगाल भेजा जा रहा है। पलामू में मॉब लिंचिंग का मामला आया सामने। पलामू के नीलांबर पीताम्बर थाना क्षेत्र के कर्मा गाँव में एक युवक को ग्रामीणों ने पेड़ से लटका कर पीटा। इसका वीडियो बुधवार को वायरल होने के बाद मामला प्रकाश में आया है। पुलिस मामले की छानबीन में जुट गई है। बताया जा रहा है कि युवक के साथ पिटाई करने वाले लोगों ने उस पर एक युवती के साथ छेड़खानी करने का आरोप लगाया है। युवक सतबरवा थाना क्षेत्र के झाबर गाँव का रहने वाला बताया गया। आरोप है कि झाबर के युवक का कर्मा के एक युवती के साथ प्रेम प्रसंग चल रहा है। अक्सर वह युवक युवती से मिलने गाँव जाता था। गाँव वालों की उस पर नजर थी। पलामू में धान क्रय केंद्र खुला, लेकिन किसानों से नहीं हो रही खरीदारी। 15 दिसंबर से धान का क्रय शुरू कर देना था। क्रय केंद्र भी खुल गया, पर अभी तक किसानों से धान की खरीदारी शुरू नहीं की गई है। इसे लेकर किसानों में आक्रोश है। अब तक पलामू में 46 धान क्रय केंद्र का उद्घाटन हुआ है। इस साल किसानों से धान की खरीदारी पैक्स के माध्यम से किया जाना है, पर अभी तक धान क्रय का काम शुरू नहीं हुआ है। बता दें, पलामू के पड़वा प्रखंड के पतरा गाँव के किसान ओमकार पांडे का कहना है कि हर बार किसानों के साथ ऐसा ही होता है।
हजारीबाग के छह प्रखंड के चौदह सौ पचासी सरकारी स्कूलों का होगा सर्वेक्षण। हजारीबाग में छह प्रखंड के चौदह सौ पचासी सरकारी स्कूलों का सर्वेक्षण होगा। बता दें, जिले में सभी सोलह प्रखंड के चौदह सौ पचासी सरकारी स्कूलों में यूनिसेफ की सहयोगी संस्था लीड्स मुख्यमंत्री स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार सर्वेक्षण कार्य करेगा। इसमें वन, टू व थ्री स्टार प्राप्त विद्यालयों को अपग्रेड कर चार एवं पाँच स्टार लायक बनाया जाएगा। इसके लिए स्कूलों में शुद्ध पेयजल की व्यवस्था, शौचालय की साफ सफाई, विद्यार्थियों को साबुन से हाथ धोने की आदत बनाना, रख रखाव, संचालन व विद्यार्थियों के व्यवहार परिवर्तन और उसके क्षमता का विकास को मापदंड बनाया गया है। लोहरदगा में हुई कार दुर्घटना में सात घायल। लोहरदगा गुमला मुख्य पथ में सेन्हा थाना क्षेत्र के कुदगढ़ी के समीप कार दुर्घटनाग्रस्त हो गई। बता दें, कार के चालक को झपकी आ गई थी, जिसकी वजह से कार अनियंत्रित होकर पेड़ से टकराते हुए दुर्घटनाग्रस्त हो गई। घटना में कार में सवार आठ लोगों में से सभी आठ लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। घायलों को स्थानीय लोगों की सहायता से 108 एंबुलेंस के माध्यम से इलाज के लिए लोहरदगा सदर अस्पताल भेजा गया। पश्चिमी सिंहभूम से पीएलएफआई का एरिया कमांडर गिरफ्तार। पश्चिमी सिंहभूम पुलिस को प्रतिबंधित पीएलएफआई के खिलाफ एक और सफलता मिली है। बता दें, जिला पुलिस और झारखंड जगुआर के जवानों ने गुप्त सूचना के आधार पर चंपावा के पीएलएफआई एरिया कमांडर बंदना टोपनो उर्फ सांगी टोपनो 35 वर्षीय को सोगा पहाड़ी जंगल क्षेत्र से गिरफ्तार कर लिया है। उसके पास से 315 बोर का राइफल, पाँच कारतूस, पीएलएफआई का पर्चा समेत मोबाइल के साथ गिरफ्तार किया गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना प्यारा सा फीडबैक अवश्य दे। Thank you.